असलाम अलेकुम आज मैं आपको बताऊंगी आलू गोष्ट की रैसिपी कैसे त्यार की जाती है उसके लिए मैंने यहां पे एक किलो बड़ा गोष्ट यूज किया है इसे मैंने अच्छी तरह दो लिया है तीन बड़े साइस के मैंने इसमें आलू यूज किया है चार बड़ी प्याज एड़ की है इसमें दो बड़े टमाटर और तकरीबन छे से साथ इसमें मैं ग्रीन चिली जाएड कर रही हूं अगर आप चाहें तो आप और यूज कर सकते हैं इसमें वन टी स्पून रड़ चिली पाउडर यानिके सुरक मिर्च वन टी स्पून सोल्ट यानिके नमक एंड हाफ टी स्पून टर्मरी पॉडर यानिके पिस्वी हल्दी और इसमें वाट टी स्पून अध्रक लसन का पेस्ट योज करोंगी एक में प्रैशर कुकर लोंगी उसके अंदर में डाल लोंगी पहले ही सारा गोश्ट प्यास टमाटर हरी मिर्च अध्रक लसन का पेस्ट और ये सारे मसाले में इसमें अड़ कर दोंगी अगटी डालने के बाद में इसमें हाफ कप पानी डाल लोंगी और फिर मैं इसका प्रैशर लगा कर रख दोंगी अध्रक प्रैशर बन किया था और चीटे सार दी थी ये इस तकरीबन त्यार हो गया इसके अंदर थोड़ा थोड़ा पानी है मैं इस अची तरह मून लोंगी ताकि खुश्क हो जाए फिर मैं इसके अंदर कुकिंग वैल एड कर लोंगी तकरीबन खुश्क हो गया अब मैं मैं इसमें कुकिवर एड करोंगी दो टेबल स्पून बड़े चमच और साथ ही मैं इसके अंदर यालू एड कर दोगी और इस इची करा से भून दोगी ये बूंगे तियार हो चुका आप मैं इसमें ग्रैवी के लिए पानी एड कर लोंगी तरीबन एक मगगा आप क्या है अब मैं इसका प्रैशर लगा दोगी तो पास मिंट के बाद इसका प्रैशर बन कर दिया था अलू गोष्ट का सालल मन के तियार हो गया है अब मैं इसमें थोड़ी सी सूखी मित्री डाल दोगी ताके इससे इसकी खुश्बू हो जाए और इसका ढुकन दोबारा लगा के अलू गोष्ट का सालन बन के तियार हो चुका है इसे मैंने गार्णिश करने के लिए इसमें बारी कुटा हुआ हरा दिया डाला है इसकी मैंने आपको आज असान रेसिपी बताई अगर आपको पसंद आए तो इसे लाइक करें इसे शियर करें और मुझे कमेंट करके अलू आपको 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 झाल झाल